वीडियो में आप सभी लोगों का स्वागत है। मेरा नाम है सुधीर और इस पर्टिकुलर वीडियो में हम बात करने वाले हैं Nifty के बारे में। Nifty का वीकली चार्ट देखेंगे, डे चार्ट पे Nifty के कौन से इंपॉर्टेंट लेवल हैं, आवरली चार्ट पे Nifty के लिए कौन से इंपॉर्टेंट लेवल हैं, प्लस पंद्रह मिनट के चार्ट पे जो कंसोलिडेशन हमें दिख रहा है तीन दिन से, इसका ब्रेकआउट और ब्रेकडाउन कैसे होगा और किस तरीके से हमें ट्रेड प्लान करनी चाहिए, और ये जो इतनी शार्प रिकवरी आई है मार्केट में तो क्या यहाँ से एक गिरावट भी देखने को मिलेगी यानी रिट्रेसमेंट भी देखने को मिलेगा, इस चीज़ को हम समझने की कोशिश करेंगे। तो जल्दी से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मैं आ गया हूँ ऑप्शन चेन डाटा पे और समझते हैं यहाँ पे कि Nifty के लिए अगला वीक कैसा रह सकता है, क्या Nifty में यहाँ से बड़ी गिरावट देखने को मिलेगी या फिर लाइफ टाइम हाई की तरफ बढ़ेगा। तो सबसे पहले अगर हम समझने की कोशिश करें ऑप्शन चेन डाटा को, तो यहाँ पे ऑप्शन चेन डाटा यहाँ पे क्लियरली इंडिकेट कर रहा है कि ऊपर के लेवल पे कॉल राइटिंग ज़बरदस्त हो रही है, ऐसा नहीं है कि नहीं हो रही है। आप देख सकते हो यहाँ पे 18,500 के लेवल पे 30 लाख का ओपन इंटरेस्ट खड़ा हुआ है, 18,400 के लेवल पे 31 लाख का, 18,300 पे 35 लाख का, 18,200 पे ऑलमोस्ट 47 लाख का ओपन इंटरेस्ट यहाँ पे खड़ा है। अगर यहाँ पे हम पुट की बात करें तो 18,200 की जो पुट है वहाँ पे 50 लाख का ओपन इंटरेस्ट है और 18,300 की जो पुट है वहाँ पे सिर्फ 13 लाख का ओपन इंटरेस्ट है। 18,000 पे 46 लाख का ओपन इंटरेस्ट यहाँ पे दिख रहा है। ये है वीकली ओपन इंटरेस्ट जो कि हमें ये बता रहा है कि 18,000 के नीचे Nifty जाएगा तभी यहाँ पे सबसे बड़ी प्रॉब्लम है, अदरवाइज़ यहाँ पे कोई प्रॉब्लम नहीं है क्योंकि 18,000 पे इसको सपोर्ट मिलता रहेगा और 18,300-400 के जोन में इसको रेजिस्टेंस मिलता रहेगा as per the option chain data जो कि वीकली है। मंथली ऑप्शन चेन डाटा में एक बार देखें तो मंथली ऑप्शन चेन डाटा में 27 जनवरी का अगर हम देखें यहाँ पे, तो यहाँ पे हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट कहाँ बना हुआ है, वो बना हुआ है 18,500 पे, करीब 19.5 लाख का ओपन इंटरेस्ट दिख रहा है। प्लस साथ ही साथ में 18,500 के पुट पे ऑलमोस्ट 5 लाख का ओपन इंटरेस्ट है, तो ये इतना बड़ा ओपन इंटरेस्ट नहीं है। अगर ये बढ़ के 10 लाख 15 लाख हो जाता है तो फिर आपको अपसाइड का मूव देखने को मिल सकता है। 18,200 की बात करते हैं तो कॉल पे हमारा 18 लाख का ओपन इंटरेस्ट है और पुट पे 16 लाख का ओपन इंटरेस्ट है। और highest open interest put side पे अगर हम देखें तो वो है 18,000 पे 27 लाख का, उसके बाद सीधा सीधा 17,000 पे है 31 लाख का, जो कि कह सकते हैं हेजिंग या मार्जिन रिड्यूस करने के लिए यहाँ पे लोगों ने लॉन्ग के ऑप्शंस बाय कर रखे हैं। और जाहिर सी बात है नियर टू बजट हम जाएंगे तो वॉलेटिलिटी बढ़ेगी, तो उसकी वजह से आईवीज की वजह से ये प्रीमियम थोड़ा बहुत ठीक ठाक सा मिल रहा है। आप देख सकते हो सोलह सत्रह हज़ार की जो पुट है वहाँ कितना ओपन इंटरेस्ट चल रहा है, करीब दस रुपये का ओपन इंटरेस्ट चल रहा है। ठीक है, अब अगर हम, हम यहाँ पे बात करते हैं, यहाँ पे अंडरस्टैंड करते हैं कि एक्चुअल में मार्केट कैसा बिहेव करने वाला है, उसको हम देखते हैं चार्ट के बेसिस पे। तो Nifty का चार्ट खोलते हैं और Nifty के चार्ट को हम अंडरस्टैंड करने की कोशिश करते हैं।
ये है Nifty का चार्ट और यहाँ पे चार्ट पे आपको ये डे चार्ट यहाँ पे मैंने लगाया हुआ है, आप देख सकते हो, ठीक है। ये है डे चार्ट Nifty का, ठीक है। ये है Nifty का डे चार्ट और इस पे जो हमें टोटल जो प्राइस एक्शन हमें दिख रहा है वो कैसा दिख रहा है, अगर आप यहाँ से देखोगे तो यहाँ से ये एक नेगेटिव प्राइस एक्शन में कन्वर्ट कन्वर्ट हुआ था और ठीक है, उसके बाद ये यहाँ से इसने लो बनाया, ये हमारा लो बना और यहाँ से अब ये स्ट्रेट लाइन की रिकवरी है, ऑलमोस्ट स्ट्रेट लाइन है, अभी कोई रिट्रेसमेंट नहीं देखने को मिला है। अब हो सकता है कि ये रिट्रेसमेंट की अब ये तैयारी कर सकता है, ठीक है। लेकिन जब जब ऐसा कोई मूव आया है तो उसके बाद मार्केट ने बिहेव कैसा किया है उसको अगर हम पास्ट में अंडरस्टैंड करने की कोशिश करें तो पास्ट में अगर हम चलें तो देखो आप समझ सकते हो यहाँ पे, ये देखो अगर मैं यहाँ पे आपको समझाने की कोशिश करूँ, देखो यहाँ पे मार्केट ने स्ट्रेट लाइन में आप देख रहे हो, यहाँ से अगर मार्केट ने देखो एक ये एक स्ट्रेट लाइन की तेज़ी थी, फिर एक ज़बरदस्त फॉल, ठीक है, फिर ये एक स्ट्रेट लाइन का मूव था, उसके बाद आप देख सकते हो ये एक ज़बरदस्त फॉल हुआ, फिर ये आपका स्ट्रेट लाइन की एक रिकवरी थी, रिकवरी या आप बुल रन कह सकते हो, या फिर ये एक तेज़ी थी, उसके बाद ऑलमोस्ट एक इसका हाफ रिट्रेसमेंट यहाँ तक हो गया था, ठीक है ना। और ऑलमोस्ट अगर थोड़े से और टाइम पीरियड में देखा जाए तो ऑलमोस्ट Nifty ने इस पूरे गैप को फिल कर दिया था, ठीक है ना। तो अब आपको यहाँ पे ऊपर के लेवल पे क्या सावधानी रखनी है उसको मैं आपको यहाँ पे बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि ये जो सिनेरियो है, जब भी मार्केट में एक शार्प तेज़ी देखी गई है तो उसका रिट्रेसमेंट भी शार्प आया है, ये चीज़ मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है। तो आपको यहाँ पे क्या चीज़ का ध्यान रखना है, इसी चीज़ का ध्यान रखना है। सबसे पहली चीज़ आती है कि ये हमने यहाँ पे एक शार्प रिकवरी देखी है, तो जब भी आपको यहाँ पे ले, कोई इंपॉर्टेंट लेवल ब्रेक होता हुआ दिखाई दे तो फिर आप समझ जाइए कि वो एक शार्प गिरावट में कन्वर्ट होगी। तो अभी के लिए अगर इंपॉर्टेंट लेवल की बात करें तो वो कौन सा इंपॉर्टेंट लेवल है, तो अभी के लिए अगर हम बात करें तो सबसे इंपॉर्टेंट लेवल कौन सा है, वो है हमारे पास 18,000 का, ठीक है ना। ये हमारे पास साइकोलॉजिकल लेवल है जिसके ब्रेक होने पे Nifty सीधा सीधा आपको 400 पॉइंट की गिरावट दिखा सकता है, यानी 17,630 का लो बन सकता है। ये चीज़ आप यहाँ पे क्लियरली समझ लीजिए। सबसे पहला लेवल जे है, इस पे आपको ध्यान रखना है। अगर हम टेक्निकल वाइज देखें, यहाँ पे टेक्निकल वाइज कौन सा इंपॉर्टेंट लेवल हो सकता है अगर उसको हम समझें, तो उसके लिए मैं यहाँ पे आपको आवरली चार्ट लगाता हूँ और आपको एक ट्रेंड लाइन खींच के दिखाता हूँ जो कि इस पूरे ट्रेंड को होल्ड करके जिसने रखा है, ठीक है।
ओके, ये ट्रेंड लाइन है, ये पूरे इस ट्रेंड को होल्ड करके रखी हुई है जो कि नीचे से ऊपर तक गया। तो आपको क्या नज़र रखनी है, देखो लास्ट ट्रेडिंग सेशन में भी इस ट्रेंड लाइन के नीचे आपको क्लोजिंग नहीं मिली है, ठीक है। तो आपको क्या चीज़ पे ध्यान रखना है, आपको यही चीज़ ध्यान रखना है कि सबसे पहले इसके नीचे एक कैंडल क्लोज हो जाए, ठीक है। Let us suppose ये एक कैंडल क्लोज हो गई, ओके, ये इस कैंडल का हाई था और ये लो था। जब Nifty इस कैंडल का, ये जो कैंडल होगी इसके लो के नीचे ट्रेड करने लगेगा, ठीक है ना, इसके नीचे ट्रेड करने लगेगा, तो आपको यहाँ पे एक शॉर्ट प्लान करना है। वो हो सकता है मंडे हो जाए, वो हो सकता है ट्यूसडे हो जाए, ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है, क्योंकि आप देख रहे हो यहाँ पे किसी भी कैंडल की क्लोजिंग इस ट्रेंड लाइन के नीचे नहीं आई है। तो इस ट्रेंड लाइन के नीचे क्लोजिंग आए, ठीक है, क्लोजिंग इसके नीचे आए और उसके बाद जो क्लोजिंग आई है उसका जो लो है वो Nifty जब भी ब्रेक करेगा तब आपको एक शॉर्ट क्रिएट करना है। ये है टेक्निकल वाइज की भाषा में आपको ये समझना है कि जब भी ये ट्रेंड लाइन का ब्रेकडाउन हुआ, उसका लो टूटा, आपको शॉर्ट कर देना है। और स्टॉप लॉस जो है वो आप लगा सकते हो, जो भी हाई है वो आपका, अगर पोजिशनल लेके जा रहे हो तो आपका जो भी हाई रिसेंटली बना है वो आपका स्टॉप लॉस रहेगा। इस केस में आपके पास रिट्रेसमेंट जो मिलेगा वो बहुत बड़ा मिल सकता है, ठीक है। इतना आपको समझ में आ गया। अगर हम शॉर्टर टाइम फ्रेम में देखने की कोशिश करें, ये हमने आपको ऑलमोस्ट एक बड़े टाइम फ्रेम में बता दिया, डे वाइज पे एक इंपॉर्टेंट लेवल बता दिया अठारह हज़ार का। और अगर हम शॉर्टर टाइम फ्रेम में बात करें कि यहाँ पे अगले दो से तीन दिन में आपको क्या चीज़ पे मॉनिटरिंग करनी है वो चीज़ अगर देखें तो पंद्रह मिनट का चार्ट है यहाँ पे Nifty का, और इसको मैं एक बार रिफ्रेश करता हूँ, ठीक है। ये फिफ्टीन मिनट चार्ट है और आपको एक क्लियर पिक्चर दिखाई दे रही होगी। एक पर्टिकुलर जोन के अंदर Nifty कंसोलिडेशन कर रहा है, आपको ये क्लियरली जोन दिख रहा होगा, ये ऊपर हाई और ये नीचे लो, ठीक है। अब इस जोन के बाहर जब भी मार्केट निकलने की कोशिश करेगा वो आपको थोड़ा सा ध्यान देना है। कभी कभार क्या होगा, ये हो सकता है कि इस चैनल के बाहर गैप अप खुल के फिर नीचे आ जाए, ठीक है ना। जैसे कि मैं देखो क्या क्या हो सकता है उसको मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ। देखो ये आपके पास चैनल है, ठीक है। अब आपको क्लियरली दिख रहा है पंद्रह मिनट की क्लोजिंग इस चैनल के बाहर की नहीं हुई है, ठीक है। तो फिफ्टीन मिनट की क्लोजिंग इसके बाहर होती है, यानी अठारह हज़ार तीन सौ के ऊपर Nifty पंद्रह मिनट में क्लोज होना चाहिए। अगर पंद्रह मिनट पर क्लोज होता है तो फिर हम तेज़ी की बात करेंगे, अठारह हज़ार पाँच सौ तक के टारगेट की बात करेंगे।
और अगर ये नीचे क्लोज हो जाता है 18,132 के नीचे क्लोज हो जाता है तो हम मंदी की बात करेंगे, ठीक है। एक हमारे पास ट्रेंड लाइन है, एक हमारे पास लेवल है, ओके। यानी आपको किस चीज़ का ध्यान रखना है, इसी चीज़ का ध्यान रखना है कि अगर ये ऊपर क्लोज होता है, let us suppose यहाँ पे क्लोज हो जाता है, फ्लैट खुल के मार्केट ऊपर जाता है और क्लोज हो जाता है, यहाँ पे पंद्रह मिनट की कैंडल क्लोज दे देता है, तो फिर आप तेज़ी कर सकते हो, अठारह हज़ार पाँच सौ का टारगेट आपका मिल जाएगा। और अगर ये नीचे क्लोज हो जाता है, ठीक है, अगर फ्लैट खुल के यानी इसी चैनल के अंदर खुल के ये नीचे ब्रेक होता है तो फिर आप नीचे आप शॉर्ट कर सकते हो। यहाँ पे आपको करीब 300 से 400 पॉइंट यहाँ पे मिल सकते हैं नीचे की तरफ। ऊपर आपको कम पॉइंट मिलेंगे, नीचे आपको ज़्यादा पॉइंट मिलेंगे। इस चीज़ को आपको यहाँ पे समझना है। अब let us suppose market इस चैनल के अंदर खुलता ही नहीं है, ठीक है, इस चैनल के अंदर ना खुल के ये सीधा सीधा गैप अप खुलता है, ठीक है। कहाँ पे, इस लेवल पे गैप अप खुलता है और फिर ये इस तरीके का प्राइस एक्शन बना के नीचे जाने लगता है। तो अभी आप यहाँ पे एक शॉर्ट प्लान कर सकते हो अगर ये लेवल ब्रेक होता है, ठीक है। अगर ये लेवल ब्रेक हो जाता है अठारह हज़ार एक सौ तीस का तो भी आप यहाँ पे शॉर्ट कर सकते हो। सेम चीज़ नीचे अगर ये गैप डाउन खुलता है let us suppose और फिर प्राइस एक्शन बना के ऊपर जाने लगता है तो भी आप यहाँ पे बाय कर सकते हो अगर ये लेवल ब्रेक होता है। तो आपको इन दोनों लेवल पे ध्यान रखना है। तो आपके पास यहाँ पे ऑलमोस्ट चार लेवल ऐसे आ रहे हैं जिन पे आपको फोकस करना है, उनको मैं दोबारा से रिपीट कर देता हूँ, ठीक है। सबसे पहला लेवल आता है आपके ये पंद्रह मिनट का जो कंसोलिडेशन है, इसका हाई और लो यानी अठारह हज़ार तीन सौ के ऊपर एक पंद्रह मिनट की क्लोजिंग हमें मिल जाए, वो आपके लिए एक पॉजिटिव ट्रेंड में बन कन्वर्ट होगा मार्केट। अगर ये नीचे क्लोजिंग देता है, अठारह हज़ार एक सौ तीस के नीचे क्लोजिंग देता है तो नेगेटिव ट्रेंड में कन्वर्ट होगा। पंद्रह मिनट की बात कर रहा हूँ मैं, ठीक है। वहीं अगर हम एक पर्टिकुलर ट्रेंड लाइन की बात करें जो कि हमने यहाँ पे आवली चार्ट पे देखी है, क्योंकि ये ट्रेंड लंबा है और लंबे ट्रेंड को कन्वर्जन होने में थोड़ा सा टाइम लगता है, तो हमने एक नीचे की ये ट्रेंड लाइन की बात कर रहे हैं। अगर ये आवली चार्ट पे आपको ये ट्रेंड लाइन का ब्रेकडाउन होता है और जैसे ही ब्रेकडाउन कैंडल का लो टूटता है, आप वहाँ पे यानी इसका ये ब्रेकडाउन हुआ, ठीक है, और ये लो बना, इसका जैसे ही ब्रेकडाउन होता है आप शॉर्ट क्रिएट कर सकते हो, ठीक है। जब तक ये ब्रेक नहीं होता है तब तक आपको शॉर्ट प्लान नहीं करना है। और अगर तीसरे लेवल की बात करें, हमने पंद्रह मिनट का बात कर ली, आवली पे बात कर ली, अगर हम तीसरे की बात करें वो है साइकोलॉजिकल लेवल जो कि हमने डे चार्ट पे देखा है, जो कि ये साइकोलॉजिकल लेवल, और वो क्या है, वो है हमारा अठारह हज़ार। अगर अठारह हज़ार ब्रेक होता है देन हम सीधा सीधा बात करेंगे सत्रह हज़ार छः सौ चौबीस की टारगेट की, क्योंकि यही इसे इसने रेजिस्टेंस लेके गिरा था, फिर इसको इसने ब्रेकआउट दिया और इसका रिट्रेसमेंट यानी इस तरीके की कहानी बन सकती है अगर मार्केट नीचे आता है। लेट सब यहाँ से आया बाउंस और यहाँ से यूँ करके बाउंस करके ऊपर चला गया। अगर ये यहीं पे आता है और यहाँ से जाके फिर दोबारा इसको ब्रेक करता है तो फिर हम इस लेवल की बात करेंगे, ठीक है। तो ये सारे पर्टिकुलर पॉइंट आपको मैंने बता दिए हैं अगले वीक के लिए Nifty में, इनको आपको ध्यान रखना है। ग्लोबल मार्केट की अगर मैं बात करूँ यहाँ पे तो लास्ट ट्रेडिंग सेशन की अगर हम देखें यहाँ पे तो देखते हैं यहाँ पे कैसा मार्केट बंद हुआ था। अगर हम यहाँ पे जाते हैं मेजर इंडेक्सेस में जाएँ तो हमें दिखाई देगा कि डाउ जोन्स करीब 200 पॉइंट गिर के बंद हुआ था और नैस्डैक करीब 86 पॉइंट गिर के बंद नहीं चढ़ के बंद हुआ था, ठीक है। तो हमारे पास जो ग्लोबल क्यूज़ हैं वो थोड़े से मिक्स्ड हैं, कह सकते हैं कि कभी डाउ जोन्स गिर जाता है तो नैस्डैक जंप कर जाता है, कभी नैस्डैक गिर जाता है तो डाउ जोन्स जंप कर जाता है। बट ओवरऑल देखा जाए तो थोड़े से नेगेटिव क्यूज़ ही है हमारे पास, प्लस एफ आई एस की सेलिंग भी है और प्लस हम नियर टू बजट जा रहे हैं, तो अब वॉलेटिलिटी बढ़ने वाली है। मोस्ट प्रॉब्ली हो सकता है आपको ट्यूसडे वेडनेसडे से आपको बढ़ती हुई वॉलेटिलिटी देखने को मिल सकती है। तो थोड़ा सा आपको यहाँ पे सावधानी के साथ काम करना है। यहाँ पे मैं जो भी एक रेड कैंडल बनेगी वहाँ पे एक शॉर्टिंग अपॉर्चुनिटी ही ढूंढने की कोशिश करूँगा, क्योंकि इतनी तेज़ मार्केट ऊपर गया है तो इसका रिट्रेसमेंट अभी तक नहीं मिला है, तो उस रिट्रेसमेंट को हम फाइंड आउट करने की कोशिश करेंगे, उसमें एक अच्छा प्रॉफिट कमाने की कोशिश करेंगे। तो I hope दोस्तों ये पर्टिकुलर डाटा आपको समझ में आ गया होगा। दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में इतना ही है। I hope ये वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो पसंद आता है तो लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं सुधीर लेके आता रहूँगा हर दिन आपके लिए नए नए वीडियो। इसी के साथ शुक्रिया दोस्तों, जय हिंद।